हाई भाई लोग जिसने भी Redmi Note 3 Series को खरीदा है साइर उसको रोना परेगा क्योंकि वो जो है 4G के साथ आया तब सब लोग ने उसे पसंद करके खरीद लिया डिस्पले अच्छा है यह अच्छा है बट Redmi Note 11 Series जो है इंडिया में आने वाला है और वो भी 5G के साथ आएगा बहु Redmi Note 11 Series देखने के लिए मिल जाएगा तो भाई जिसने लिया है तुसको रोना पड़ेगा भाई इतना जल्दी हम कैसे बदल सकते हैं अब यूज करने दो एक साल यार कम से काम अगर Redmi Note 11 Pro के फूचर के बारा में सुनेंगे तो आपको रोना तो आही जाएगा लगता है मुझे जैसे कि Redmi Note 10 Series में सबसे हाइलाइट फ्यूचर क्या था दिस्प्ले था लेकिन इस बार Redmi Note 11 Pro के अंदर आपको कुछ और ही सबसे हाइलाइट फ्यूचर देखने के लिए मिलता है जो कि हम लोगों के लिए काफी अच्छी बात है अगर 20,000 के अंदर आता है तो क्योंकि कोई इतना अच्छा फास्ट चार्जर कोई भी नहीं देता है और हम लोगों को चाहिए कि पांच मिर्ट में क्या एक मिर्ट में चार्ज हो जाना चाहिए फोन दोस्टों यह जो चार्जर है 120 वार्ट का जो कि 25 मिर्ट में सारह 4000 एमेज की बैटरी को फुल चार्ज कर देता है लेकिन तश संप्लिंग रेट जो है वो ठोड़ा बरहा दिया गया 360 हैंटेट का आपको तश संप्लिंग रेट देखने के लिए मिल जाता है तो दिस्प्ले काफी अच्छा है इसके अंदर आपको पीछे की ट्रफ ट्रिपल केमरा से तो मिलता है जिसमें आपको 108 मेश्यक् खिल सकते हैं जैसे फिरी फाइर पपजी और बहुत शारा गेम हैं वह तो आप जानते होंगे और इसके अंदर आपको सब कुछ लेटेस देखने के लिए मिल जाता है जैसे कि वाइफाइफ 6 देखने के लिए मिलता है एंड्रोइट 11 के साथ आता है और एंड्रोइड टू वह काफी अच्छा देखने के लिए मिलेगा बट एक गरबर है रेड्मी नोट 11 प्रो और रेड्मी नोट 10 सीरीज में भी था अमूले डिस्प्ले होते हुए भी साइड माउंटर फिंगरफ्रिंट से अगर इन डिस्प्ले फिंगरफ्रिंट करें तो और काफी कमाल कमाल कर फ्यूचर जो है रेड्मी नोट 11 प्रो के अंदर देखने के मिल जाता है अमूले डिस्प्ले हाइड रिफ्रेशिद हाइट संप्लेंग रेट 120 वाट का फास्ट चार्जर साड़ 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 मेंस की बैटरी डूवल अस्टूडियो स्पीकर और लाइट वेड़ यह तीन हजार जादा ही आपको देना पड़ेगा अगर फ्राइट को गेस करें तो रेड्मी नोट 11 प्रो का फ्राइट जो होगा सिक जी वीरेम एक शोट आजी वेस्टूरेश का वह 20,000 से शुरू होगा और 21 और 22,000 को भी देखने के लिए मिलेगा और लोंच के बारे में के बाट ट sites होने वाला ही है भाट अभी कोई खबर निकलकर नहीं कि यह स्मार्टफून कभ इंडिया में लॉंच होगा दोस्रें अगले महें तक इंतजार कर ले जिए और जी मुझे मुझे पता चलता है कि यह स्मार्टफून कभ लोंच होने वाला मैं आपको बता दूँ हैं तब तक के लिए बाई